तो राची लोग सभा के इचागर विदान सभा, शेत्र अंतरगत, कुकडू सापता हिक हाट मैदान में राची लोग सभा से कॉंग्रिस प्रत्याशी यशश्वनी सहाय के पक्ष में इंडिया गटबंदन का चुनावी जनसभा का आयोजन हुआ इस चुनावी जनसभा में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन भी पहुचने वाले थे लेकिन नीजी कारणों से मुख्यमंत्री जनसभा में नहीं पहुचे इसके बाद करीब साड़े तीन बजे मुख्यमंत्री का करकेड वापस चला गया वहें इस चुनावी जनसभा में जहारखंड के स्वास्त मंत्री बनना गुपता, कॉंग्रिस प्रत्याशी यशश्विनी सहाय, पूर्व केंद्रे मंत्री सुबोध कांथ सहाय और इचागड विधायक सवीता महतोश शामिल हुई इस दोरान केंद्र के मोधी सरकार को सभी ने जमकर कोसा और केंद्र में इंडिया गठबंदन की सरकार बनाने और राची लोकसभा से कॉंग्रिस प्रत्याशी यशश्विनी सहाय को चुनाव में जिताने की अपील की तो इसके नेका लोट जो आज मत्री बने है लोट में नाचने का काप करते है आज बारसों का क्रेंच मिल रहा है मनुलाई बे लगाम कमाई नजारत बेउग्रानों के लिए कहा था कि दो करोड़ दो करोड़ हर सार नौवार दौवानों को रोज़वार देंगे कि अगर गिंती नहीं आता है तो दस साल राज कर दिये दस साल में दो करोड़ों के इसाथ से बीस करोड़ लोगों को दो करोड़ों है और हम लोग किसी के साथ जोट फरेप करते नहीं पसंद करते नहीं इसलिए जारखंडी हमेशा सामने लड़ता है और हम जीतेंगे और मजबूती से जीतेंगे का यदि नारा इतना मजबूत है तो फिर इतना पेट में दरत क्यों है